Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, UGC NET और सेट एग्जाम की तैयारी करने वाले उन तमाम विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक साल, मतलब हर साल जो है दो बार UGC NET का एग्ज़ाम होता है और अलग-अलग स्टेट के अंदर हर साल एक सेट का एग्ज़ाम होता है। और आप सभी ने अगर सपना देखा है असिस्टेंट LIBRARIAN बनने का, कॉलेज LIBRARIAN बनने का, यूनिवर्सिटी या कॉलेज के अंदर, तो आपको UGC NET या फिर आपके स्टेट का सेट क्लियर करना होगा दोस्तों। तो आज हम जो है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली क्लास लेकर आए हैं library science की, यूजीसी nta NET और सेट, जिसका टॉपिक का नाम है TQM। TQM की फुल फॉर्म होती है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपके, जैसा कि आप जानते हैं कि आपका जो library science का जो syllabus है उसको 10 पार्ट में या 10 यूनिट में डिवाइड किया गया है। तो आज हम बात करते हैं यूनिट 6। तो यूनिट 6 का, यूनिट 6 जो है आपके लाइब्रेरी मैनेजमेंट से संबंधित रखता है। तो यूनिट 6 जो आपके लाइब्रेरी मैनेजमेंट से संबंधित रखता है, जिसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है TQM, total quality management है। आज हम इस टॉपिक का जो है इंट्रोडक्शन शुरुआत करते हैं। हालांकि ये जो टॉपिक है 2-3 पार्ट के अंदर बनेंगे। आज हम पहला पार्ट शुरू कर रहे हैं ताकि आपको पता चले TQM क्या होता है, इस टॉपिक को हमें कितना ज़्यादा जो है डीपली पढ़ना पड़ेगा, कैसे सवाल आते हैं, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे दोस्तों। इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि आप लोगों ने लंबे समय से मुझे इतना प्रेम और स्नेह दे रहे हैं, इसलिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं मैं आपको। अब आज से आपके इसी यूट्यूब चैनल पर UGC NET और nta NET और सेट की भी कुछ क्लासेस हम शुरू करने वाले हैं दोस्तों। जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं उन सभी विद्यार्थियों को मैं कहना चाहता हूं कि एक बार आप हमारी क्लास को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में और भी आपको अच्छी जो टॉपिक पर हम आपको जो क्लासेस है वो फ्री में उपलब्ध करा सके दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं आप सभी से मैं कहना चाहता हूं कि आप हमारा जो ये टेलीग्राम चैनल है, इस टेलीग्राम चैनल का नाम है दोस्तों OSI for library science. इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है दोस्तों। ये इंडिया का सबसे बड़ा चैनल है जहां पर आपके 20,000 प्लस library science के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं।
इस चैनल को ज्वाइन करने के बाद जो है इम्पोर्टेंट जो पीडीएफ है, चाहे वो पीडीएफ आपको अलग अलग कंपटीशन एग्जाम के सिलेबस की हो, चाहे डेली यहाँ पर जो है एक क्विज भी चलती है दोस्तों, और भी तमाम जो है library science से संबंधित ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी चाहे छोटी सी वैकेंसी आए, चाहे एक पोस्ट हो, चाहे दो पोस्ट हो, चाहे तीन पोस्ट पर भी छोटी छोटी से छोटी वैकेंसी और बड़ी से बड़ी वैकेंसी की जो जानकारी आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। और जो विद्यार्थी UGC NET और सेट की तैयारी करना चाहते हैं और अगर आपको हमारा कंटेंट अगर आपको देखना है, जो नए विद्यार्थी हैं, मैं उनसे यही कहना चाहता हूं कि आप प्ले स्टोर में जाकर आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन स्कूल इंडिया, ठीक है। और वहां जाकर आप कुछ डेमो क्लासेस जरूर देख सकते हैं, डेमो क्लासेस हैं और भी हमारा जो फ्री कंटेंट है वो देख सकते हैं। तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि एक बार ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए और UGC NET और सेट का जो कंटेंट जाकर जरूर देख, देखिए। और मैं विश्वास दिलाता हूं कि ऐसा जो कंटेंट है वो आपको कहीं और एप्लीकेशन में नहीं मिलेगा, क्योंकि हम आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। एक एक टॉपिक जो ला रहे हैं, हर एक टॉपिक का जो है टेस्ट सीरीज है और भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अगर आपको मेरे से बात करना है इस नंबर पे तो आप कभी भी मुझे इस कॉल नंबर पे कॉल कर सकते हैं दोस्तों। और मैं इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि आपका आने वाला जो एग्ज़ाम है दिसंबर 2023 के अंदर यूजीसी nta NET का एग्ज़ाम होने वाला है, करीबन आज से तीन से चार महीने के बाद। तो मैं मानता हूं कि जब भी कोई टॉपिक या जब भी आप कोई कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हो, सबसे पहले आपके पास सिलेबस होना चाहिए दोस्तों। जब तक अगर आप syllabus के syllabus के हिसाब से नहीं पढ़ोगे तब तक आपके सफल, आप भविष्य में सफल नहीं हो सकते हो दोस्तों। तो मैं आपको फिर से कह रहा हूं, जो भी यूजीसी यूजीसी nta NET की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सबसे पहले यूजीसी nta NET का जो library science का जो syllabus है उसका प्रिंट आउट जरूर निकाल दीजिए दोस्तों। प्रिंट आउट निकालकर यूनिट वाइज टॉपिक आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ा रहे हैं वो है आपके यूनिट सिक्स, और यूनिट सिक्स के अंदर ध्यान रखना वो है लाइब्रेरी मैनेजमेंट का। लेकिन आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहे हैं आपका, वो है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, जिसको हम शॉर्टकट के शॉर्टकट शॉर्टकट में कहते हैं TQM दोस्तों। अब TQM क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें से एक या दो सवाल हमेशा कंपटीशन एग्जाम में, चाहे UGC NET हो, चाहे सेट हो, चाहे कॉलेज LIBRARIAN हो, और भी अन्य जो एग्जाम है EMRS हो, जहां पर जिस syllabus में अगर ये TQM लिखा हुआ है वहां पर समझ लेना उसका एग्जाम में एक सवाल हमेशा पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो आज का जो टॉपिक आज हम शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है दोस्तों TQM। तो सबसे पहला सवाल तो यही बनेगा कि what is the full form of TQM। तो TQM की फुल फॉर्म होती है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ध्यान रखना टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। पहला सवाल तो यही बन गया है और कई बार प्रीवियस ईयर के पेपर में सवाल पूछा भी गया था। और मैं फिर से कह रहा हूं, इस टॉपिक को पूरा समझने के बाद मैं ये पार्ट वन है क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है तो ऑब्वियसली कम से कम तीन पार्ट में ये टॉपिक पूरा होगा। जल्द हम सेकंड और थर्ड पार्ट लाएंगे, लेकिन पहले हम आज हम पार्ट वन के अंदर सबसे पहले थ्योरी पढ़ेंगे। थ्योरी पढ़ने के बाद जो आज हमने थ्योरी पढ़ी है उसके बाद लास्ट में हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो एनवीएस के अंदर या नेट के अंदर जो आए हुए कुछ जो है पर्सनल मेरे द्वारा बनाए गए जो क्वेश्चन है वो भी हम देखेंगे, ताकि कम से कम थ्योरी पढ़ने के बाद जब वो क्वेश्चंस आप जो है सॉल्व करते हो तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ ये टॉपिक मैंने पढ़ लिया है और मैं क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकता हूँ। तो आपके अंदर जो है एक कॉन्फिडेंस आएगा, हाँ मुझे ये टॉपिक समझ में आ गया दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, पहला जो टॉपिक है जिसका नाम है TQM। TQM की पहला सवाल यही बनेगा कि what is the full form of TQM। तो TQM की फुल फॉर्म होती है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, टोटल को कहते हैं संपूर्ण, क्वालिटी को कहते हैं गुणवत्ता, और उसके बाद मैनेजमेंट को कहते हैं प्रबंधन। संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन, ध्यान रखना। अब आपके मन में एक ही सवाल बार बार दौड़ता है कि TQM क्या होता है, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट क्या होता है दोस्तों। तो मैं टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के बारे में मैं बताना चाहता हूं दोस्तों कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जो है एक बड़ा लेवल का जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसके अंदर एक टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का जो एक प्रोसेस होता है। तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का मतलब होता है कि टोटल क्वालिटी को मैनेज करना होता है, पूरी क्वालिटी को मैनेज करना होता है, वो क्या होता है टोटल क्वालिटी, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। और हर एक जो भी ऑर्गेनाइजेशन होता है, चाहे इंस्टीट्यूट होता है, तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो एस्टेब्लिश होता है, जब किसी कोई संगठन का निर्माण होता है तो वो ऑर्गेनाइजेशन का एक लक्ष्य होता है कि अपने को टोटल क्वालिटी को मैनेज करना है। टोटल क्वालिटी मैनेज करने का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, मान लीजिए एक रेस्टोरेंट में अगर आप जाते हो तो रेस्टोरेंट के बाहर जो वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड होता है वो आपके साथ अच्छा व्यवहार करता है या बुरा व्यवहार करता है। दूसरा, फिर आप रेस्टोरेंट के अंदर जाओगे, जो वेटर आता है वो वेटर आपके साथ अच्छा व्यवहार करता है, बुरा व्यवहार करता है। फिर उसके बाद वेटर के द्वारा जो खाना आता है और खाना वो देख खाते हो आप, फिर वो खाना अच्छा लगता है या बुरा लगता है। फिर उसके बाद लास्ट में जो मैनेजर होता है वो मैनेजर आपके साथ अच्छा व्यवहार करता है या बुरा व्यवहार करता है।
अगर वो अच्छा व्यवहार करता है, इसका मतलब वो ऑर्गेनाइजेशन या वो रेस्टोरेंट वो आपको पूर्ण तरह से सेटिस्फाइड कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है। मतलब TQM का मतलब होता है, TQM का मेन उद्देश्य होता है कस्टमर सेटिस्फिकेशन। जब तक ग्राहक संतुष्ट नहीं होगा तब तक जो है TQM का कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता। तो TQM का मतलब, TQM का एक ही लक्ष्य होता है कस्टमर सेटिस्फिकेशन। ठीक है दोस्तों, तो अगर ये चारों जो लोग जो मैंने एक उदाहरण दिया है, अगर अपनी क्वालिटी को रखेंगे ज्यादा तो ये ऑर्गेनाइजेशन और ज्यादा आगे बढ़ेगा। तो TQM का मतलब होता है ओवरऑल क्वालिटी को मैनेज करना, ठीक है। और दूसरा, जैसे मान लीजिए आपने सिक्योरिटी गार्ड आपके साथ अच्छा व्यवहार किया, मैनेजर ने अच्छा अच्छा व्यवहार किया, हालांकि वेटर ने भी अच्छा व्यवहार किया, लेकिन जो खाना आपने खाया है उसमें किसी प्रकार का अच्छा टेस्ट नहीं लगा आपको, तो उसका मतलब आप, आपका जो कस्टमर है वो जो है संतुष्ट नहीं हुआ है। तो कहने का मतलब यह है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करने वाले जितने भी लोग हैं, चाहे वो कोई भी प्रोडक्ट वो जो है वो डेवलप कर रहे हैं या फिर कोई भी सर्विस दे रहे हैं, उसके अंदर एक क्वालिटी को मैनेजमेंट, क्वालिटी को मैनेज करना वो एक जो है TQM कहलाता है दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं थोड़ा और ज़्यादा डीपली। अब TQM क्या होता है कि TQM एक प्रबंधन दृष्टिकोण होता है। प्रबंधन दृष्टिकोण का मतलब होता है TQM एक मैनेजमेंट अप्रोच होता है जो बेहतर ग्राहक अनुभव प्राप्त करने के लिए प्रक्रिया, उत्पाद और सेवाओं में निरंतर सुधार पर केंद्रित होता है। भाई TQM का, ये TQM का जो प्रोसेस है हमेशा ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता है, एक संगठन के अंदर होता है, जो एक मैनेजमेंट अप्रोच होता है। और मैनेजमेंट अप्रोच में यही रहता है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन का जो प्रोसेस होता है या जो ऑर्गेनाइजेशन कोई चीज प्रोडक्ट कर रही है या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन कोई सर्विस कर रही है, तो अपने प्रोडक्ट के माध्यम से, अपनी सेवा के माध्यम से, या फिर कह सकते हैं अपने प्रोसेस के माध्यम से जो नए जो कस्टमर आ रहे हैं उनको सेटिस्फाइड रखना और दिनों दिन प्रतिदिन समय के हिसाब से अपनी सेवाओं में, अपने प्रोडक्ट में क्वालिटी को बनाए रखना, ये क्या कहलाता है, TQM कहलाता है दोस्तों। तो सीधा सा सिंपल सा है कि TQM एक प्रबंधन दृष्टिकोण है, एक मैनेजमेंट अप्रोच होता है जो बेहतर ग्राहक अनुभव प्राप्त करने के लिए कि वास्तव में, क्योंकि इसका जो एक लक्ष्य होता है, बस पहला ही लक्ष्य होता है कस्टमर सेटिस्फिकेशन, ग्राहक संतुष्ट होना चाहिए। तो ग्राहकों से अच्छा अनुभव प्राप्त करने के लिए जो भी प्रोसेस है, चाहे उत्पाद हो चाहे सेवाओं में निरंतर सुधार पर एक केंद्रित होता है। तो continuously improving our process, products and services to achieve superior customer experience क्या कहलाता है दोस्तों, TQM कहलाता है।
ठीक है दोस्तों, और हम चीज पढ़ते हैं TQM के बारे में कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन संगठन की सफलता सुनिश्चित करने के लिए प्रबंधन की एक शैली होती है, ध्यान रखना। सीधा सा सिंपल क्या कह रहा है, TQM क्या है? TQM है संगठन की सफलता, मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन में, जिस ऑर्गेनाइजेशन में TQM चल रहा है उस TQM का एक ही उद्देश्य होता है कि वो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सफल हो, और सफलता को सुनिश्चित करने के लिए प्रबंधन की एक शैली है। क्या है दोस्तों? एक स्टाइल है। देखो तो किसी प्रकार से एक जिस ऑर्गेनाइजेशन में ये TQM चल रहा है, इसका मतलब ये है कि वो TQM के माध्यम से ये ध्यान रखा जाता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले लोग हैं उनकी भी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, जो प्रोडक्ट और प्रोडक्ट उत्पन्न कर रही हैं वो भी क्वालिटी होनी चाहिए, जो ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कस्टमर को सर्विस दी जा रही है उसमें भी क्वालिटी होनी चाहिए। कुल मिलाकर संगठन के अंदर जो भी क्वालिटी है उस संपूर्ण क्वालिटी को मैनेज करना ही क्या कहलाता है दोस्तों? TQM कहलाता है दोस्तों। तो total quality management is a style of management to secure success for the organisation. Organisation की सफलता को सुनिश्चित करने के लिए TQM की एक प्रबंधन की एक शैली होती है दोस्तों। उसके बाद कुल गुणवत्ता, कुल का कुल भी कह सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं संपूर्ण, संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन सहभागी प्रबंधन से संबंधित है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है लाइन, यहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि total quality management is related to participative management, ध्यान रखना। सवाल आता है परीक्षा के अंदर, कई बार पूछा गया है सवाल, सवाल ये पूछा जाता है भाई TQM किससे रिलेटेड है? TQM रिलेटेड है सहभागी प्रबंधन। सहभागी प्रबंधन को अंग्रेजी में कहते हैं पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, क्योंकि जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये TQM चलता है वहां पर सभी लोग वहां रहते हैं, चाहे वो व्यक्तिगत काम कर रहे हैं, चाहे वो सर्विस है, चाहे वो प्रोडक्ट हो, सबकी क्वालिटी को ध्यान में रखा जाता है TQM के माध्यम से दोस्तों। फिर उसके बाद है कि TQM होता क्या है, तो संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन एक सतत प्रक्रिया होती है। Total quality management is a continuous process, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्या होता है दोस्तों? एक कंटिन्यूस प्रोसेस होता है, जो सतत प्रक्रिया होती है, चलती रहती है समय के हिसाब से, सतत प्रक्रिया होती है। जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ता है समय के हिसाब से क्वालिटी, मतलब TQM का एक ही लक्ष्य होता है कि जो मैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो क्वालिटी है उस क्वालिटी को किस तरीके से इंप्रूवमेंट किया जा सकता है दोस्तों।
और गुणवत्ता आंदोलन को अपनाने में जापानीज अग्रणी थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टोटल क्वालिटी को लाने वाले वर्ल्ड में सबसे पहले कौन से थे भाई? जापानीज। तो Japanese were the pioneers in adopting quality movement. तो क्वालिटी मूवमेंट को लाने वाले वर्ल्ड में सबसे पहले कौन थे? जापानीज थे। जापानीज ने सबसे पहले इस TQM के कॉन्सेप्ट को समझा, फिर वो लेकर आए, फिर फिर धीरे धीरे जो ये TQM वाला कॉन्सेप्ट है आज all over all over world के अंदर जो है फैल गया है। अब हम बात करते हैं TQM का इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं कि वास्तव में TQM क्या होता है दोस्तों। कि प्रबंधन का एक नया दृष्टिकोण जिसे टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के नाम से जाना जाता है, जिसकी शुरुआत 1950 के दशक में, वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की जो बिगिनिंग है, जिसकी शुरुआत है कब हुई थी? 1950 के दशक में जापान में हुई थी। मैंने अभी बताया था आपको, सबसे पहले टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का जो उत्पत्ति है या जो कॉन्सेप्ट है 1950 के अंदर जापान में आया था और बाद में ये पूरी दुनिया में लोकप्रिय हो गया था। A new approach of management, ये भी क्या है, एक मैनेजमेंट का एक नया अप्रोच है, ठीक है ना, which is known as total quality management. तो TQM क्या है, एक मैनेजमेंट का अप्रोच है, was originated in 1950s in Japan and later became popular in the whole world. और बाद में TQM पूरी दुनिया में जो क्या बन गया था, फेमस हो गया था दोस्तों, ठीक है। ये दृष्टिकोण मूल रूप से ग्राहकों की जरूरतों को पूरा करने से संबंधित है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। जो ये दृष्टिकोण है, दृष्टिकोण का मतलब ये हो गया अप्रोच, और अप्रोच कौन सा दोस्तों, TQM। कौन से अप्रोच की बात करें हम, TQM। बार बार यही तो कह रहे हैं कि TQM एक मैनेजमेंट अप्रोच है, मतलब TQM एक प्रबंधन की दृष्टिकोण है। तो इस दृष्टिकोण का मूल रूप से ग्राहकों की जरूरत को पूरा करने से संबंधित है कि वास्तव में कस्टमर की क्या नीड्स है, तो कस्टमर की नीड्स को पूरा करने का संबंध किससे है, TQM से। TQM का मतलब एक ही लक्ष्य होता है कि customer satisfaction, what kind of service customer needs, के मतलब कस्टमर को किस प्रकार की सेवा चाहिए, तो कस्टमर कस्टमर की जरूरतों को पूरा करने से संबंधित कौन सा है भाई, TQM है। संगठन की सभी प्रक्रियाओं में वेरी इंपॉर्टेंट, और ऑर्गेनाइजेशन की जो भी प्रक्रियाएं हैं सभी प्रक्रियाओं में गुणवत्ता की ओर ले जाता है। तो संगठन से संगठन के अंदर जितने भी लोग का लोग काम करते हैं, जितने भी अलग अलग जो प्रोसेस होते हैं, उन प्रोसेस में क्वालिटी को मैनेज करना क्या कहलाता है दोस्तों, TQM कहलाता है दोस्तों।
The approach is basically related with satisfying customer needs that further leads to quality in all process of the organization. ठीक है दोस्तों, तो इसका मतलब TQM एक दृष्टिकोण है जिसका मतलब यही है कि आपको ग्राहकों की जरूरत को पूरा करने से संबंधित है दोस्तों। ठीक है, आगे बात करते हैं कि TQM मूल रूप से ग्राहक केंद्रित संगठन और गुणवत्तापूर्वक उत्पादों के उत्पादन और गुणवत्तापूर्वक सेवाएं प्रदान करने वाले सभी कर्मचारियों को शामिल करने वाले संगठन के लिए है, ध्यान रखना। तो TQM में मूल रूप से क्या होता, पहले तो ध्यान रखना है कि कस्टमर पर केंद्रित होता है। TQM हमेशा ध्यान रखना है कस्टमर पर इसलिए केंद्रित होता है कि कस्टमर को सेटिस्फिकेशन करना, कस्टमर को संतुष्ट करना, और दूसरा जो है कस्टमर की जो आवश्यकता है उनका आवश्यकताओं को पूरा करना, ये किसका काम है, TQM का काम है। ठीक है, दूसरा और जो ऑर्गेनाइजेशन है उस ऑर्गेनाइजेशन में जो भी प्रोडक्ट हो रहा है, उत्पन्न हो रहा है, उसके अंदर क्वालिटी प्रोडक्ट को लाना। दूसरा ध्यान रखना है सेवाएं, जो ऑर्गेनाइजेशन जिस प्रकार की सर्विस दे रही है उस सर्विस में भी क्वालिटी होनी चाहिए। और तीसरा ध्यान रखना है कि जो सभी कर्मचारी जो स्टाफ्स हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो इस पूरे प्रोसेस, जो इस पूरे प्रोसेस को जो है, जिस जो इस पूरे प्रोसेस में शामिल है उसके अंदर भी क्वालिटी को मैनेज करना होता है दोस्तों। तो TQM is a basically for the customers focused organizations and for those involving all employee for producing quality products and rendering quality services. तो क्वालिटी सर्विसेज हो, ठीक है ना भाई, तो उनको क्वालिटी सर्विस में जितने भी जो संगठन के अंदर जो लोग काम करते हैं उनके अंदर जो भी प्रोसेस के जो एक संगठन का एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस के तहत जितने भी लोग काम करते हैं उसके अंदर भी गुणवत्ता होनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद और ज़्यादा हम डीपली पढ़ते हैं कि TQM निरंतर सुधार की एक संरचित प्रणाली है जो सहभागी प्रबंधन, अभी हमने पढ़ा था, सहभागी तकनीक का उपयोग करता है। तो TQM is a structured system of continuous improvement, ये अभी हमने पढ़ा था कि TQM क्या है, एक सतत प्रक्रिया होती है, अभी हमने पढ़ा था, ध्यान रखना। पहला सवाल है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है कि what is TQM। तो TQM is a continuous process भी कह सकते हैं, दूसरा कह सकते हैं कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट भी कह सकते हैं। एम्प्लॉइंग पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, और TQM क्या है, एक सहभागी प्रबंधन है। सहभागी प्रबंधन का मतलब होता है एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उस ऑर्गेनाइजेशन को चलाने चलाने के लिए एक मैनेजमेंट होता है और वो मैनेजमेंट जो है सभी लोगों से मिलकर चलता है। इसलिए TQM को पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट भी कहा जाता है और TQM एक कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट है, एक लगातार सुधार जो सुधार पर केंद्रित होता है दोस्तों, और ग्राहकों की जरूरतों पर केंद्रित है। वेरी इंपॉर्टेंट। तो TQM हमेशा कस्टमर की नीड्स पर केंद्रित होता है। यह समग्र रूप से किसी संगठन की प्रभावशीलता, लचीलेपन और प्रतिस्पर्धात्मकता में सुधार करने का प्रबंधन का एक तरीका होता है। ठीक है ना भाई। तो TQM क्या होता है? TQM ये होता है कि आप जो जिस ऑर्गेनाइजेशन से आप जुड़े हुए हो उस ऑर्गेनाइजेशन का लोगों में प्रभाव डालना कि वास्तव में कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे मैंने एक छोटा सा उदाहरण दिया रेस्टोरेंट, तो रेस्टोरेंट का मैंने आपको उदाहरण दिया जिसमें सिक्योरिटी गार्ड होता है, फिर वेटर होता है, फिर मैनेजर होता है, फिर आपका खा फूड का टेस्ट होता है। तो अगर ये चारों लोग, अगर इन चारों जो चाहे वो सिक्योरिटी गार्ड हो, चाहे वो वेटर हो, चाहे वो मैनेजर हो, चाहे वो फूड का टेस्ट हो, अगर ये चारों के अंदर अगर क्वालिटी होगी तो आपके रेस्टोरेंट का जो प्रभाव है जो है लोगों के अंदर चलेगा। दूसरा, लचीलेपन, फ्लेक्सिबिलिटी, आपको कस्टमर के प्रति बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी रहना होगा, उनको एक रिस्पेक्ट के तौर पर का जो है आदर करना होगा। और उसके बाद प्रति प्रतिस्पर्धात्मक, जो आप मार्केट के अंदर आप, आप खड़े हो तो ऑब्वियसली कंपटीशन तो होगा, तो उस कॉम्पिटिशन को आपको जो कंपटीशन जो आपके चल रहा है उसमें आपको अपने आप को बेहतर दिखाना है, तो आपको जो सुधार करने का, प्रबंधन करने का एक तरीका होता है दोस्तों। ठीक है ना भाई। तो technique and centred around the needs of the customers, it is a way of managing to improve the effectiveness, flexibility and competitiveness of an organisation as a whole. तो कुल मिलाकर कोई भी चीज देख लो आप, ऐसा मैंने तो एक उदाहरण दिया है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे आप रेस्टोरेंट की बात कर लो, चाहे आप जो है आ, किसी इंस्टीट्यूट की बात कर लो, ठीक है ना। जैसे आप इस क्लास को देख रहे हो online school India YouTube channel पर, तो चाहे और भी टीचर्स पढ़ाते हैं इसी यूट्यूब चैनल पर, तो आप हमसे क्यों जुड़े हो? तो मुझे पता है, जहाँ तक मैंने महसूस किया कि हम आपको क्वालिटी कंटेंट उपलब्ध कराते हैं और समय समय के हिसाब से जो हम क्या करते हैं, इंप्रूवमेंट करते हैं। तो आपका मेरे साथ जुड़ना क्या कहलाता है, आपने सॉरी आपने हमारे साथ जुड़े वो क्या चीज़ देकर, क्वालिटी कंटेंट को देकर। और क्वालिटी कंटेंट तैयार कब होता है? जब हम एक पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट के साथ काम करते हैं, सहभागिक सहभागी प्रबंधन के साथ काम करते हैं कि जिस जो है जिस कंपनी में, जो ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो कंपनी है, यहाँ पर मैं पढ़ाने का काम करता हूँ, लेकिन मेरे अलावा भी करीबन 10 लोग यहाँ पर काम करते हैं और स्पेशली library science में मेरे अलावा चार लोग काम करते हैं। और चार लोग काम जो है, एक टाइप करता है, एक दूसरा ट्रांसलेट करता है, तीसरा जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को जो है सेलेक्ट करता है, चौथा जो है गलतियां निकालता है और पांचवा जो मैं होता हूँ जो आपको पढ़ाने का काम करता हूँ। तो कहने का मतलब ये चार के अलावा जो पांच है, हम आपको एक क्वालिटी कंटेंट दे रहे हैं ताकि आप सेटिस्फाइड हो। तो आज हम कश्मीर से कन्याकुमारी तक बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं, वो किसकी वजह से? Because we are providing the quality content. जब तक हम आपको क्वालिटी कंटेंट नहीं देंगे, तब तक हम, जब तक हम आपको क्वालिटी टेस्ट सीरीज नहीं देंगे और समय के हिसाब से क्वालिटी कंटेंट को और ज़्यादा मजबूत बनाएंगे और उसमें और ज़्यादा क्वालिटी देंगे। तो कहने का मतलब चाहे कोई भी कंपनी हो, चाहे कोई भी इंस्टीट्यूट हो, चाहे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे कोई भी रेस्टोरेंट हो, वो समय के हिसाब से जब तक अपनी सेवाओं में, अपने प्रोडक्ट में वो क्वालिटी देता रहेगा, तब तक वो TQM सबसे काम करता रहेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना आपको। अब हम बात करते हैं टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के बारे में कि TQM एक दर्शन है, ना कि कोई तकनीक। TQM is a philosophy not a technique. कि TQM कोई एक तकनीकी नहीं है, वो एक फिलोसॉफी है। फिलोसॉफी का मतलब होता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन को चलाने वाले जो बड़े जो अधिकारी होते हैं, जो टॉप लेवल के जो अधिकारी होते हैं, जो इस ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करते हैं, वो यहाँ पर इसका मतलब होता है फिलोसॉफी। जो भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने वाले जो बड़े अधिकारी हैं, वो हमेशा देखते हैं, डेली का डेली सर्वे करते हैं, डेली का डेली लोगों से रिस्पॉन्स लेते हैं। अगर उनको कोई ना कोई कमी लगती है अपने ऑर्गेनाइजेशन में, उसको जल्द से जल्द इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो TQM एक टेक्निक नहीं है, जबकि दोस्तों क्या है, एक जो है क्या कह सकते हैं, दर्शन है। ये तीन बुनियादी बुनियादी अवधारणाओं पर आधारित है। वेरी इंपॉर्टेंट। TQM जो है तीन बेसिक कॉन्सेप्ट पर आधारित है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट है तीन बुनियादी अवधारणाओं पर आधारित है। पहली है गुणवत्ता नियंत्रण। पहले कौन से दोस्तों? क्वालिटी कंट्रोल। पहली है दो, दोस्तों क्वालिटी कंट्रोल, मतलब आपकी क्वालिटी को कंट्रोल में रखना। दूसरा है कर्मचारी भागीदारी, एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन, के जो आपके जो एम्प्लॉय यहाँ पर काम कर रहे हैं उनका भी जो है पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तीसरा है आपका वेरी इंपॉर्टेंट कस्टमर सेटिस्फिकेशन, मतलब आपका जो है ग्राहक संतुष्टि होता है। तो कहने का मतलब है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जो है तीन बेसिक कॉन्सेप्ट पर निर्भर करता है। पहला हो गया क्वालिटी कंट्रोल, दूसरा हो गया एम्प्लॉय एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन और तीसरा होता है आपके कस्टमर सेटिस्फिकेशन होता है।
TQM एक संगठन के लिए एक प्रबंधन दृष्टिकोण है जो गुणवत्ता पर केंद्रित होता है। भाई TQM बार बार मैं ये कह रहा हूँ, TQM क्या एक मैनेजमेंट अप्रोच है। किसी चीज को मैनेज करने के लिए एक अप्रोच होता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो किस पर निर्भर करता है दोस्तों? ये क्वालिटी पर ही निर्भर करता है, ठीक है ना, जो उसके सभी सदस्यों की भागीदारी पर आधारित है। और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्वालिटी कब बनी रहेगी? जब सारे जो सदस्य मिलकर सभी सदस्यों के अंदर एक क्वालिटी रहेगी, तब जाकर जो है वो ऑर्गेनाइजेशन अच्छी तरीके से चल पाएगा दोस्तों, ठीक है। और ग्राहक कुल गुणवत्ता प्रबंधन संतुष्टि के माध्यम से दीर्घकालिक सफलता और संगठन के सभी सदस्यों और समाज को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य रखता है। तो अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, अगर उसके अंदर काम करने वाले सभी लोग एक, एक सेम क्वालिटी रखेंगे, एक अच्छी क्वालिटी रखेंगे, तो वो ऑर्गेनाइजेशन जो है आने वाले समय में समाज के लोगों के बीच में जो है उसकी रैप हो जाएगी और समाज के लोगों को लाभ पहुंचाने का काम करेगा दोस्तों। TQM is a management approach for an organization centered and quality based on the 27 participation of all its members and aiming long-term success through customer total quality management, satisfaction and benefits to all members of the organization to society. ठीक है, अब टोटल क्वालिटी में जो आपका टॉपिक का नाम है TQM, total quality management में सबसे ज्यादा केंद्रित होता है वो होता है आपका क्वालिटी, ठीक है ना भाई। किस पर आधारित होता है? क्वालिटी। क्वालिटी को मैनेज करना ही TQM कहलाता है दोस्तों। गुणवत्ता ग्राहक संतुष्टि के संदर्भ में किसी संगठन की उपलब्धि का माप होता है। तो अगर आपको किसी कस्टमर को सेटिस्फाइड करना होगा तो कस्टमर सेटिस्फाइड कब होगा? सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी को देखकर। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो आप हमारे साथ सेटिस्फाइड हैं, आप हमारे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं, आप हमारे वे ऑफ टीचिंग को पसंद कर रहे हैं, लेकिन क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम आपको क्वालिटी कंटेंट दे रहे हैं, ध्यान रखना। तो कुल मिलाकर आपका जो है संगठन की जो उपलब्धि है वो केवल आपके जो है ग्राहक की संतुष्टि के संबंध है, और ग्राहक संतुष्ट कब होगा? आपकी क्वालिटी को देखकर। इसका मतलब वह सब कुछ है जो एक संगठन ग्राहकों की नजर में करता है। तो क्वालिटी ही सब कुछ है जो कहीं ना कहीं कस्टमर जो है, कस्टमर के अंदर आपकी जो है, कस्टमर की नजरों में आपकी क्वालिटी की वजह से आपका संगठन का नाम बड़ा होता है। ये उत्कृष्टता है जो न्यूनतम मानक से बेहतर है। आपकी समझ के लिए गुणवत्ता अवधारणा की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं नीचे दी गई हैं। तो कुल मिलाकर क्वालिटी जो होता है वो ही जो है कस्टमर को आपके ऑर्गेनाइजेशन के प्रति जो है आकर्षित करता है। अगर आप क्वालिटी नहीं रखोगे तो आपका ऑर्गेनाइजेशन कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। तो क्वालिटी केवल जो क्वालिटी है, क्वालिटी के की भी बहुत सारी जो परिभाषाएं हैं, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग परिभाषाएं दी हैं जो परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Quality is a measure of the achievement of an organization in terms of customer satisfaction. It means everything that an organization does in the eyes of the customers, it is the excellence that is better than a minimum standards. Some of the important definitions of the concept quality are given below for the for your understanding. आपको समझने के लिए क्वालिटी की कुछ परिभाषाएं दी हुई है, महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं और महत्वपूर्ण परिभाषाएं परीक्षा के अंदर हमेशा पूछी जाती हैं। तो क्वालिटी की कुछ लोगों ने अलग-अलग परिभाषाएं दी हैं, उन परिभाषाओं के बारे में हम बात करते हैं दोस्तों। तो पहली जो परिभाषा है, एक व्यक्ति का नाम है, ध्यान रखना, Joseph M Juran. Very important question है दोस्तों, ठीक है ना। तो जोसेफ एम जुरान नाम का जो व्यक्ति है, उन्होंने क्वालिटी के बारे में क्या कहा है? तो जोसेफ एम जुरान ने कहा है कि quality is fitness for use and purpose. ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, उसको आप याद कर लेना दोस्तों। तो जोसेफ एम जुरान ने कहा है कि गुणवत्ता उपयोग या उद्देश्य के लिए उपयुक्त है, ध्यान रखना, क्योंकि क्वालिटी जो है वो हमेशा एक ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाने में हेल्प करती है और क्वालिटी को सही तरीके से मैनेज करना ये जिम्मेदारी होती है ऑर्गेनाइजेशन की। तो सीधा सवाल आएगा, quality is fitness for use and purpose, ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ये परिभाषा दी गई है आपके जोसेफ एम जुरान के द्वारा दी गई है, ठीक है। अगली जो परिभाषा है वो दी गई है आईएसओ 9000। तो आईएसओ 9000 क्या है तो मैं बता देता हूं दोस्तों, आईएसओ 9000 एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, ठीक है ना। क्या है दोस्तों? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। तो ये आईएसओ 9000 है, एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, एक अंतर्राष्ट्रीय मानक है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। तो ध्यान रखना आईएसओ 9000 है, ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। और आईएसओ 9000 का जो संबंध है किससे है दोस्तों? तो आईएसओ 9000 का संबंध संबंध है TQM से। तो TQM का जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है जिसका नाम है आईएसओ 9000। ये सवाल आया हुआ है एनवीएस के अंदर कि लाइब्रेरी के अंदर जो TQM का यूज होता है, ठीक है ना, इसका इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का क्या नाम है? तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का नाम है आईएसओ 9000।
जिन्होंने सन 2000 में, ये क्या है, वर्ष वर्ष 2000 में इन्होंने परिभाषा दी थी क्वालिटी की। तो आईएसओ 9000 के द्वारा, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आईएसओ 9000 के द्वारा वर्ष 2000 में इन्होंने परिभाषा दी थी कि गुणवत्ता वह डिग्री है जिस तक अंतर्निहित विशेषताओं का एक सेट आवश्यकताओं को पूरा करता है। कि क्वालिटी इज द डिग्री, ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है। तो quality is the degree to which a set of inherent characteristics fulfils requirements. तो जब भी आपको परिभाषा में आ जाए कि क्वालिटी इज द डिग्री, तो क्वालिटी इज द डिग्री आते ही आपको ध्यान रखना है आईएसओ 9000 है। तो मैंने इस परिभाषा को क्या याद किया था, इन दोनों इन दोनों परिभाषाओं को याद करने की मैं एक ट्रिक बताता हूँ। क्या बताता हूँ दोस्तों, एक मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। तो मैंने इसको याद किया था कि क्वालिटी इज फिटनेस. तो फिटनेस की जब बात होती है तो फिटनेस के लिए आजकल ध्यान रखना ऑनलाइन जो है जुम्बा क्लास होती है। क्या होती है? जुम्बा क्लास। तो फिटनेस से मुझे याद आया कि भाई अपने आप को फिट रखने के लिए आपको ध्यान रखना है जुम्बा क्लास आपको ज्वाइन करनी है। तो जुम्बा से याद रखना जोसेफ और जुम्बा से याद रखना जुरान। क्या याद रखना है भाई? जुरान। ठीक है ना दोस्तों। तो आजकल यूट्यूब पे आप देखते हो अपने आप को फिट करने के लिए जुम्बा क्लासेस होती हैं, तो ध्यान रखना फिटनेस से याद रखना है जोसेफ और जुरान। तो फिटनेस से कौन सी क्लास होती है दोस्तों? जुम्बा क्लास। तो जुम्बा क्लासेस होती है, ध्यान रखना। और दूसरा मैंने इसको इस परिभाषा को कैसे याद किया कि क्वालिटी इज डिग्री, ठीक है ना भाई। तो आपको अपनी मास्टर डिग्री करने के लिए कितने पैसे लगे थे? 9000, ठीक है ना भाई। कितने पैसे लगे थे? 9000 रुपये लगे थे। तो आईएसओ 9000 जो है ये डिग्री है, तो डिग्री करने के लिए आपको 9000 रुपये देने पड़े थे। तो ये ध्यान रखना आईएसओ 9000 के द्वारा परिभाषित है। अगला जो व्यक्ति है दोस्तों जिसका नाम है बिल कॉनवे। तो बिल कॉनवे ने क्वालिटी की क्या परिभाषा दी कि गुणवत्ता को लगातार कम लागत वाले उत्पादों और सेवाओं के विकास, निर्माण, प्रशासन और वितरण के रूप में परिभाषित करते हैं जिनकी ग्राहकों को आवश्यकता होती है और वे चाहते हैं दोस्तों। तो बिल कॉनवे ने कहा है कि quality as a development, manufacture, administration and distribution of consistently low cost and products and services that customers need and want. तो ध्यान रखना है इस परिभाषा को भी आप याद कर लेना कि बिल कॉनवे ने क्या कहा था कि गुणवत्ता लगातार कम लागत वाले उत्पाद और सेवाओं के विकास, निर्माण, प्रशासन और वितरण के रूप में परिभाषित करते हैं जिनको ग्राहकों की जिनको ग्राहकों की आवश्यकता होती है। मतलब एक कस्टमर क्या चाहता है कि एक कस्टमर ये चाहता है कि ऑर्गेनाइजेशन जब डेवलप करेगा तो उसका मैन्युफैक्चर है, उसका एडमिनिस्ट्रेशन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, प्रोडक्ट है, सर्विस है, जो कस्टमर चाहता है ना, जिस प्रकार की सर्विस, जिस जिस प्रकार की सर्विस, जिस प्रकार का प्रोडक्ट, वो एक ऑर्गेनाइजेशन का काम होता है और वो इन सभी चीज़ों में क्वालिटी मैनेजमेंट रखना जरूरी है दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करते हैं दोस्तों गुरुज ऑफ TQM। गुरु का मतलब क्या हो गया? वही टीचर। गुरु का मतलब टीचर, गुरु का मतलब ये होता है एक्सपर्ट्स, ध्यान रखना। एक्सपर्ट्स का मतलब क्या होता है दोस्तों? विशेषज्ञ। कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के अंदर पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। अलग-अलग लोगों ने इस टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए जो है अलग-अलग कॉन्सेप्ट लेकर आए और अलग-अलग कॉन्सेप्ट के माध्यम से इन्होंने टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट को और ज़्यादा विस्तार से समझाया है दोस्तों। तो सवाल यहाँ से आपके बनना शुरू होगा परीक्षा के अंदर कि पहला सवाल तो ये बनेगा कि कौन-कौन से लोग जो हैं वर्ल्ड में टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से जुड़े हुए हैं। तो वो लोग कौन है? लोगों को बोलते हैं गुरुज। गुरु का मतलब टीचर कह सकते हैं अपन, गुरु एक हिंदी वर्ड है आपको गुरु। तो TQM के कौन-कौन से गुरु थे? गुरु का मतलब होता है एक्सपर्ट। वो कौन से एक्सपर्ट लोग जो थे वो TQM से जुड़े हुए हैं। उन हर एक आदमी के बारे में या हर एक TQM का जो भी एक्सपर्ट है उन हर एक्सपर्ट के हर व्यक्ति के बारे में हम थोड़ा विस्तार से पढ़ना होगा, क्योंकि अलग-अलग व्यक्ति ने टोटल क्वालिटी मैनेज, मैनेजमेंट का अलग-अलग तरीके से जो है उन्होंने बताया है, क्या-क्या है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं दोस्तों। कई विशेषज्ञों ने TQM के सिद्धांत दिए हैं। इन विशेषज्ञों को TQM के गुरु के रूप में जाना जाता है। तो गुरु कौन हो गए भाई? एक्सपर्ट हो गए, विशेषज्ञ हो गए। तो अलग-अलग विशेषज्ञों ने जो है TQM के सिद्धांत दिए। क्या दे दिए दोस्तों? TQM के सिद्धांत। सिद्धांत का मतलब हो गया थ्योरीज। क्या दिए? थ्योरीज। तो वर्ल्ड में करीबन जो है आठ ऐसे लोग हैं, अभी बताएंगे। तो आठ ऐसे जो गुरु हैं, आठ वो ऐसे एक्सपर्ट हैं जिन्होंने अलग अपने हिसाब से अलग-अलग टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के थ्योरीज दिए। अलग-अलग जो है एक्सपर्ट की अलग-अलग थ्योरी हमें पढ़नी पड़ेगी, वहीं से हमेशा कंपटीशन एग्जाम में सवाल पूछा जाता है दोस्तों। ठीक है, उनमें से कुछ प्रमुख हैं। Many experts have given theories of TQM. These experts are known as gurus of TQM, the man among the are. तो कौन-कौन से जो है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के जो गुरु है जिन्होंने टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के सिद्धांत दिए हैं। सबसे पहले व्यक्ति का नाम है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, पहले व्यक्ति का नाम है वॉल्टर एंड्रयू सेवहार्ट। ये कौन सा व्यक्ति है जिन्होंने सबसे पहले TQM को प्रति, प्रतिपादन किया था? TQM को क्या किया था? प्रोपाउंड किया था। क्या किया था? प्रोपाउंड। ध्यान रखना, सवाल आएगा सीधा। Who is the following who propounded TQM. तो वर्ल्ड में सबसे पहले TQM को किसने प्रोपाउंड किया था? वो क्या था? वाल्टर एंड्रयू सेवहार्ट। तो सबसे पहले हम जो TQM का जो एक्सपर्ट है, जिन्होंने TQM कॉन्सेप्ट लेकर आया था या TQM को प्रोपाउंड किया था या फिर हम कह सकते हैं प्रतिपादन किया था TQM शब्द को, वो व्यक्ति है, ध्यान रखना, वाल्टर एंड्रयू सेवहार्ट किया था। इसके बारे में पढ़ेंगे। दूसरा व्यक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है, डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके नाम से एक प्राइज भी चलता है, ध्यान रखना। तीसरा जो व्यक्ति है जोसेफ एम जुरान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। चौथा है आपके फिलिप बी क्रॉसबी, ध्यान रखना चौथा व्यक्ति कौन सा है भाई? फिलिप बी क्रॉसबी। पांचवा जो व्यक्ति है आर्मंड वी फिगे फिगे बॉम, क्या नाम है दोस्तों? आर आर्मंड वी फिगे बॉम, ये पांचवा व्यक्ति है। छठा है आपके ओरे इशिकावा, छठा व्यक्ति कौन है? ओरे इशिकावा। सातवां जो व्यक्ति है सिगो सिगियो सिंगो, क्या नाम है? सिंगियो सिंगो हो गया। और आठवां जो है गिनिची टागुची, क्या नाम है? गिनिची टागुची। ये आठों के आठ जो व्यक्ति हैं, ये आठ जो एक्सपर्ट हैं जो TQM से जुड़े हुए हैं। पहला सवाल तो यही बन जाएगा परीक्षा के अंदर कि which of the following is not associated with TQM, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति TQM से संबंधित नहीं है? तो तीन ये दे देंगे, चौथा कोई और नाम दे देगा वहां पर। इसलिए तो ये जो एट एक्सपर्ट है, जिन्हें हम TQM के एक्सपर्ट भी कह सकते हैं, TQM के गुरु भी कह सकते हैं, इन्होंने सभी लोगों ने अपने हिसाब से टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की थ्योरीज दी है, अलग अलग सिद्धांत दिए हैं। तो आइए हम एक एक व्यक्ति के बारे में, एक एक गुरु के बारे में, एक एक जो है एक्सपर्ट के बारे में अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों डब्ल्यू ए सेवहार्ट। तो डब्ल्यू ए सेवहार्ट को हिंदी जो है व्यक्ति का नाम है, तो ध्यान रखना TQM वाज प्रोपाउंडेड बाय, तो TQM का प्रतिपादन सबसे पहले किसके द्वारा किया गया? वाल्टर ए सेवहार्ट के द्वारा किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है भाई। भाई टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं तो कम से कम हमें ये पता तो चलना चाहिए भाई टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट को लाया कौन है वर्ल्ड में, तो वो लेकर आया था वाल्टर ए सेवहार्ट। ए का मतलब होता है एंड्रयू, ठीक है। Walter Andrew Shewhart is regarded as father of statistical quality control, ध्यान रखना एस क्यू सी, याद रखना एस क्यू सी, ये चीज ध्यान रखना। इसको याद करने का तरीका S Q C statistical quality service, S से याद रखना है सेवहार्ट, कौन सा व्यक्ति है भाई? सेवहार्ट, ध्यान रखना, क्या याद रखना है? सेवहार्ट, ठीक है। तो कहना का मतलब है कि वॉल्टर एंड्रयू सेवार्ट को सांख्यिकीय गुणवत्ता नियंत्रण का जनक माना जाता है। क्या माना जाता है? जनक माना जाता है दोस्तों। तो कहने का मतलब है कि Walter Andrew Shewhart is regarded as father of statistical quality control. इसे हमेशा स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल का फादर कहा जाता है, जिसको हिंदी में कहते हैं सांख्यिकी गुणवत्ता नियंत्रण का जनक कहा जाता है दोस्तों, ठीक है ना भाई। तो ध्यान रखना है स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल, एस से याद रखना, एस से कौन है? एस से ध्यान रखना है सेवार्ट है। क्या दोस्तों? सेवार्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है, ठीक है। तो उन्होंने टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के अंदर उन्होंने एक थ्योरी अपनाई है, वो थ्योरी का नाम है पीडीएसए। क्या नाम है दोस्तों? पीडीएसए। पी का मतलब हो गया प्लान, डी से डू, एस से स्टडी और एक्ट से क्या हो जाएगा? ए से एक्ट हो जाएगा। तो कई बार वहां पर फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, ठीक है ना भाई। और ये भी पूछा जाता है कि जो आ, सेवार्ट के द्वारा कौन सा जो साइकिल दिया गया है, एक साइकिल है, ध्यान रखना। तो PDSA plan do study act चक्र, चक्र का मतलब होता है साइकिल। तो परीक्षा के अंदर आ सकता है कि पीडीएसए साइकिल किसके द्वारा विकसित किया गया था। तो पीडीएसए साइकिल जो है किसके द्वारा? वाल्टर एंड्रयू सेवार्ट के द्वारा विकसित किया गया था। ये सवाल कई बार पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। अब पी का मतलब क्या हो गया? प्लान। प्लान का मतलब होता है identify what can be improved and what change is needed. Plan का मतलब होता है कि, कि पहचाने कि क्या सुधार किया जाए, कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपको सुधार करना, लेकिन उससे पहले आपको प्लानिंग करनी होती है क्या सुधार किया जाए और किस बदलाव की आवश्यकता है। तो प्लानिंग में दो चीजें होती हैं कि अब आपको ऑर्गेनाइजेशन में क्या सुधार करना है और जो आप बदलाव करने जा रहे हो वो बदलाव कैसे करना होता है। दूसरा होता है do, do यानी करना, इंप्लीमेंट द डिजाइन चेंज, कि पहले में तो जो आप चेंज कर रहे हो, ठीक है ना भाई, क्या चेंज करना है वो आप सोचते हो, लेकिन डू, जो भी चीज आप चेंज कर रहे हो, बदलाव कर रहे हो, उसको हाथों हाथ इंप्लीमेंट करना है और उस चेंज को क्या करना है दोस्तों, जो चेंज कर रहे हो उसको डिजाइन करके हाथों हाथ इंप्लीमेंट करना होता है। तीसरा होता है स्टडी, प्रक्रिया या परिणाम को मापे और उसका विश्लेषण करें। जो भी आपने इंप्लीमेंट किया है, ठीक है ना, जो भी आपने इंप्लीमेंट किया है उसको आपको क्या करना है, measure and analyse the process और आउटकम। कि जो आपने इंप्लीमेंट किया है जो आपने बदलाव किया है, ठीक है ना, उस डिजाइन को जो बदलाव किया है, उस बदलाव करने के बाद उस प्रक्रिया को क्या करना है आपको, एक तो एनालाइज करना है और दूसरा क्या करना है, मैनेज मेजर करना है और उसको एनालाइज करना, ध्यान रखना। चौथा होता है एक्ट। यदि परिणाम आशा के अनुरूप नहीं है तो if the results are not so hoped for, ठीक है ना, अगर आपका जो परिणाम है वो आपकी आशा के रूप में नहीं है तो आपको एक्ट के अंदर ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों। आगे तो पहला जो व्यक्ति है या पहला जो एक्सपर्ट है इसका नाम है डब्ल्यू ए शेवहार्ट, हमने पढ़ा था डब्ल्यू ए शेवहार्ट, जिन्होंने TQM को प्रोपाउंड किया था, प्रोपाउंड किया था, उसे S Q C statistical quality जो है कंट्रोल का फादर भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना। अब है ध्यान रखना आपके सामने दूसरा जो एक्सपर्ट है इसका नाम है डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग। क्या नाम है दोस्तों? W Edward Deming. W Edward Deming ने एक प्रणाली में परिवर्तनशीलता के कारणों को मापने के लिए एक उपकरण के रूप में सांख्यिकी सांख्यिकी प्रक्रिया नियंत्रण एसपीसी चार्ट का विकसित किया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। तो Edward Deming developed statistical process control, very important, ध्यान रखना। परीक्षा के अंदर सवाल आएगा कि एसपीसी स्टैटिकल प्रोसेस कंट्रोल किसके द्वारा डेवलप किया गया था, तो वो डेवलप किया गया था आपको डेमिंग के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? डेमिंग के द्वारा इसको शुरू किया गया था एज ए टूल, एक टूल के रूप में to measure the cause of variability in a system. System के अंदर जो भी परिवर्तन हो रहा है, जो भी आप TQM के अंदर जो चेंज हो रहा है, उस परिवर्तन को मापने के लिए उन्होंने एक जो है कॉन्सेप्ट शुरू किया है, उसका नाम है एसपीसी। एसपीसी का मतलब होता है स्टैटिकल प्रोसेस और काउंट कंट्रोल हो गया, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। उसके बाद उन्होंने समस्या समाधान के लिए और जो परिवर्तन जो किया है उनको मापना है। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कोई समस्या आ जाती है, उन्होंने समस्या समाधान के लिए एक एक व्यवस्थित दृष्टिकोण के रूप में पीडीसीए, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट, पीडीसीए चक्र भी तैयार किया था। परीक्षा के अंदर सवाल आएगा, he also formulated the PDCA. तो पीडीसीए की फुल फॉर्म होती है प्लान, डू, चेक और एक्ट। क्या है दोस्तों? प्लान, डू, चेक और act. Cycle as a systematic approach to the problem solving. के जो TQM के अंदर जो आप चेंज कर रहे हो, बदलाव कर रहे हो, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डेमिंग के द्वारा डेमिंग के द्वारा जो है एक दृष्टिकोण अप्रोच दृष्टिकोण शुरू किया था, जिसका नाम है पीडीसीए। क्या नाम है दोस्तों? पीडीसीए। और इससे पहले हमने वो व्यक्ति पढ़ा था डब्ल्यू ए सेवहार्ट, ठीक है ना भाई। तो डब्ल्यू ए सेवहार्ट ने क्या किया था? पीडीएसए। तो सिर्फ अंतर किया है सी और एस का। एस का मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा? स्टडी, और सी का मतलब क्या हो जाएगा? चेक। क्या हो जाएगा दोस्तों? चेक हो जाएगा। तो सवाल जब भी बनता है वहां पर परीक्षा के अंदर कि पीडीसीए, तो पीडीसीए कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था? डेमिंग के द्वारा लाया गया था। और पीडीएसए ये कौन लेकर आया था? तो डब्ल्यू ए सेवार्ट के द्वारा लाया गया था। बाकी ध्यान रखना दोनों में यही रहेगा, पी का मतलब प्लान, डी का मतलब हो गया डू, ठीक है ना। फिर उसके बाद एस है तो स्टडी हो जाएगा, सी है तो आपके चेक हो जाएगा, और ए से मतलब क्या हो जाएगा? एक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक्ट हो जाएगा। तो जब परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जाता है कि पीडीसीए ये कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था, तो ये लेकर आया था डब्ल्यू ए डोमिंग के द्वारा। लेकिन पीडीएसए, तो पीडीएसए कौन लेकर आया था? डब्ल्यू ए सेवार्ट के द्वारा लाया गया था। ये चीज आपको ध्यान में रखना। ये दोनों साइकिल है, टीक्यू के अंदर काम किया जाता है। तो पीडीसीए साइकिल डेमिंग के द्वारा लाया गया, पीडीएसए साइकिल सेवार्ट के द्वारा लाया गया था दोस्तों, ठीक है। तो पीडीसीए क्या है? PDCA plan do check and act उत्पादों और प्रक्रियाओं की गुणवत्ता में निरंतर सुधार के लिए उपयोग की जाने वाली एक विधि होती है, ध्यान रखना। पीडीसीए क्या है? एक मेथड है, और मेथड क्या है? प्रोडक्ट और प्रोसेस में क्वालिटी को सुधारने के लिए, ध्यान रखना। पीडीसीए जो डेमिंग के द्वारा शुरू की गई है, तो पीडीसीए क्या है? एक मेथड है जो आपके सर्विस है, जो आपके प्रोडक्ट आप दे रहे हो उसके अंदर क्वालिटी को सुधारने के लिए एक विधि है, और डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग द्वारा लोकप्रिय बनाया गया था। तो ये लोकप्रिय किसके द्वारा बनाया गया था? पीडीसीए। इस मेथड को डेमिंग के द्वारा, जिन्हें कई लोग आधुनिक गुणवत्ता नियंत्रण का जनक भी मानते हैं। और इस जो है एडवर्ड डेमिंग को जो है क्या माना जाता है कि father of modern quality control कहा जाता है दोस्तों। तो ध्यान रखना है आपको, PDCA method used for the continuous improvement of quality of products and process was made popular by W Edward Deming, who is considered by many to be the father of modern quality control। ध्यान रखना। तो अभी हमने पढ़ा था एक, तो अभी देखो सवाल आ जाता है कि फादर ऑफ, तो फादर ऑफ ध्यान रखना एम क्यू सी, ठीक है भाई। एम क्यू सी का मतलब होता है मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल। ये तो किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है डेमिंग को। किसे कहा जाता है दोस्तों? डेमिंग को। एक सवाल बन जाए कि फादर ऑफ एस क्यू सी, ठीक है ना भाई, एस क्यू सी, तो एस क्यू का मतलब स्टैटिकल क्वालिटी कंट्रोल, ये किसको कहा जाता है? सेव हार्ट को। किसको कहा जाता है दोस्तों? सेव हार्ट को कहा जाता है, ध्यान रखना। डब्ल्यू एस सेव हार्ट जो सबसे पहला व्यक्ति था, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है। अब देखो इसमें बहुत ज्यादा मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल और स्टैटिकल क्वालिटी कंट्रोल, तो एस क्यू सी में ये ध्यान रखना, एस, एस से याद रख लेना कौन है इसका प्रोपाउंडर, तो ये ध्यान रखना सेव हार्ट होगा, डब्ल्यू ए, ठीक है ना भाई, डब्ल्यू ए सेव हार्ट हो गया। जबकि M Q C, M Q C कौन हो गया भाई? तो ध्यान रखना डेमिंग हो गया, मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल, ठीक है ना भाई, मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल ध्यान रखना। तो, तो, तो father of S Q C Shewhart हो गया और फादर ऑफ एम क्यू सी वो क्या हो गया? डेमिंग हो गया। क्या हो गया दोस्तों? डेमिंग हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिए, और डेमिंग को गुणवत्ता सुधार के लिए उनके चौदह बिंदुओं और उनके गहन ज्ञान प्रणाली और प्रबंधन के साथ घातक रोगों के लिए जाना जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो डेमिंग ने ध्यान रखना है क्वालिटी को सुधारने के लिए कितने पॉइंट्स दिए थे, वो चौदह पॉइंट्स दिए थे। और कौन कौन से चौदह पॉइंट हैं जो हम अगली क्लास के अंदर पढ़ेंगे, आपको पूरा बताएंगे। ये टॉपिक काफी बड़ा है, तीन क्लास के अंदर, तीन पार्ट के अंदर पूरा होगा। आज हम पार्ट वन है। कुछ जो एक्सपर्ट है, जो TQM के जो एक्सपर्ट है, TQM के जो गुरुज है, ठीक है ना, कुछ गुरुज के बारे में आज हम एनालिसिस करेंगे। बाकी जो गुरु है या एक्सपर्ट है वो नेक्स्ट क्लास में होंगे। तो उन्होंने चौदह पॉइंट्स बताए हैं for quality improvement and for a system profound knowledge and seven deadly diseases of management. और उन्होंने प्रबंधन के जो, जो मुख्य जो रोग हैं उनके बारे में बताया था। और डेमिंग के गहन ज्ञान के सिद्धांत में चार भाग हैं। पहला भाग है दोस्तों सिस्टम के लिए प्रशंसा। तो सिस्टम के लिए प्रशंसा को अंग्रेजी में कहते हैं एप्रिसिएशन फॉर सिस्टम। दूसरा पार्ट कौन सा है, वो है आपके दूसरा पार्ट हो गया नॉलेज अबाउट वेरिएशन। तीसरा पार्ट है ज्ञान का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ नॉलेज। और चौथा है मनोविज्ञान का ज्ञान और नॉलेज ऑफ साइकोलॉजी। क्या है दोस्तों? नॉलेज ऑफ साइकोलॉजी है, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, आगे हमने डेमिंग की जो है क्वालिटी सुधार के लिए उन्होंने 14 पॉइंट्स दिए थे और उसके बाद उन्होंने अपने जो, जो प्रोफाउंड नॉलेज है उसको चार पार्ट में डिवाइड किया था, उसके बारे में हमने पढ़ लिया। आगे देखिए, अब उसके बाद जो डेमिंग जो व्यक्ति है जिसे हम father of modern quality circle के नाम से भी जाना जाता है, उनके द्वारा उनके नाम पर एक प्राइज दिया जाता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के अंदर। तो जापानी union of scientific and engineers, जिसकी फुल फॉर्म, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है जे यू एस ई, JUSC का मतलब होता है जापानी union of scientist and engineering द्वारा डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग को सम्मानित करने के लिए उन्नीस सौ इक्यावन में, वेरी इंपॉर्टेंट, उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित डेमिंग पुरस्कार दिया जाता है। दुनिया में टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पर सबसे पुराना और सर्वोत्तम पुरस्कारों में से एक है। तो पहला सवाल ये बनेगा दोस्तों कि डेमिंग प्राइज जो है ये कब देना शुरू हुआ था? तो पहला सवाल तो ये बनेगा डेमिंग प्राइज कब शुरू हुआ था, तो ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। और दूसरा सवाल बनेगा कि डेमिंग जो प्राइज है ये किससे रिलेटेड है, तो ये डेमिंग प्राइज जो है दोस्तों TQM, TQM का मतलब क्या होता है? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से संबंधित है दोस्तों। ये कुल गुणवत्ता प्रबंधन TQM के क्षेत्र में उनके योगदान देने के लिए व्यक्तियों और TQM को सफलतापूर्वक लागू करने वाले व्यवसाय दोनों को मान्यता देता है। जो लोग TQM के अंदर और जो भी TQM के अंदर जो काम करते हैं, ठीक है ना, और उनके क्षेत्र में जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ऐसे व्यक्तियों को डेमिंग प्राइज दिया जाता है, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में और इसका संबंध टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से है। The Deming Prize established in 1951 to honor W. Edwards Deming by Japanese Union of Scientists and Engineers is the oldest and one of the highest awards on TQM, Total Quality Management, in the world. It recognizes both individuals for their contribution to the field of total quality management and businesses that have successfully implemented TQM. ठीक है दोस्तों, अब हम तीसरे एक्सपर्ट के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है दोस्तों जोसेफ एम जुरान। ठीक है ना भाई, करीबन टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से करीबन आठ एक्सपर्ट जुड़े हैं, आठ गुरु जुड़े हैं। दो तो हमने पढ़ लिया है, पहला का नाम है शेवहार्ट और दूसरा जो था डेमिंग। तीसरा जो व्यक्ति है जोसेफ एम जुरान। ठीक है दोस्तों, तो जोसेफ एम जुरान डेमिंग के समकालीन थे। ये भी कौन है भाई? जोसेफ एम जुरान जो दूसरा नंबर व्यक्ति है डेमिंग, उनके क्या कंटेम्प्रेरी थे। उनके अनुसार गुणवत्ता के लिए प्रबंधन की तीन प्रबंधकीय प्रक्रियाएं हैं। ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू हिम, हिम कौन है दोस्तों? जुरान। ठीक है ना भाई, जुरान के अनुसार management for quality is done through three managerial process. वो कह रहे हैं कि जुरान के अनुसार जो गुणवत्ता के लिए प्रबंधन की तीन प्रबंधन प्रक्रिया होती है, योजना, नियंत्रण और सुधार। पहला होता है दोस्तों प्लानिंग, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा होता है दोस्तों कंट्रोल, और तीसरा क्या होता है इंप्रूवमेंट। ध्यान रखना, परीक्षा के अंदर आएगा तो कि जुरान के अनुसार योजना की तीन प्रबंधकीय प्रक्रिया कौन सी होती है? पीसीआई। पीसीआई का मतलब प्लानिंग, कंट्रोल और improvement. On the basis of this, Sorry, on the basis of this, इस आधार पर he came up with Juran's trilogy. और इसको ध्यान रखना, इन तीनों जो है प्रोसेस को जिसका नाम है प्लानिंग, कंट्रोल और इंप्रूवमेंट, इनको क्या कह दिया है, जुरान की ट्रिलोजी। ट्रिलोजी में जैसे प्लानिंग है तो इसका नाम दे दिया इन्होंने क्वालिटी प्लानिंग, पी से क्वालिटी प्लानिंग हो गया। फिर दूसरा हो गया कंट्रोल, तो दूसरा नाम इन्होंने दे दिया है क्वालिटी कंट्रोल। और तीसरा है इंप्रूवमेंट, तो इन्होंने इसका नाम दे दिया है क्वालिटी इंप्रूवमेंट। क्या दे दिया इन्होंने, क्वालिटी इंप्रूवमेंट दे दिया है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जोसेफ एम जुरान एक डेमिंग के समकालीन थे, उनके अनुसार गुणवत्ता प्रबंधन के लिए तीन प्रबंधकीय प्रक्रियाएं जैसे योजना, प्लानिंग, कंट्रोल और इंप्रूवमेंट के माध्यम से किया जाता है। इसके आधार पर वह जुरान ट्रिलोजी, इन तीनों इन तीनों को जो है जुरान की ट्रिलोजी कहा जाती है के साथ आए थे, जिसमें हम कह सकते हैं क्वालिटी प्लानिंग हो गया, दूसरा क्वालिटी कंट्रोल हो गया, तीसरा क्वालिटी इंप्रूवमेंट हो गया। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों। आगे गुणवत्ता लागत या गुणवत्ता की लागत, ध्यान रखना, very important. The concept of quality cost, ध्यान रखना, क्वालिटी कॉस्ट या कॉस्ट ऑफ क्वालिटी एक ही बात है, ध्यान रखना। एक तो पूछा जाए भाई क्वालिटी कॉस्ट, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं कॉस्ट ऑफ क्वालिटी। तो कॉस्ट ऑफ क्वालिटी, तो चाहे हम क्वालिटी कॉस्ट कहें या कॉस्ट ऑफ क्वालिटी है, ये कॉन्सेप्ट जो है, ये कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था, ये कॉन्सेप्ट लेकर आया था, आपके ध्यान रखना है, ये कॉन्सेप्ट लेकर आया था जोसेफ एम जुरान के द्वारा। First mention by Joseph M Juran. क्या अवधारणा का उल्लेख पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित अपनी गुणवत्ता नियंत्रण पुस्तिका में जोसेफ एम जुरान द्वारा लाया गया था। तो कॉस्ट क्वालिटी या कॉस्ट सॉरी क्वालिटी कॉस्ट या फिर कॉस्ट ऑफ क्वालिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो कौन लेकर आए थे भाई, एम जुरान के द्वारा। अपनी जो किताब है जिसका नाम है क्वालिटी कंट्रोल हैंडबुक, क्या नाम है दोस्तों, क्वालिटी कंट्रोल हैंडबुक, जो ये किताब उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुई थी। तो जो है इनकी एक बुक है, ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि quality quality control handbook, quality control handbook, ठीक है ना भाई। तो क्वालिटी कंट्रोल हैंडबुक जो किताब है, इस किताब को लिखा गया था आपके किसके द्वारा, ये किताब को लिखा गया था आपके सॉरी जोसेफ एम जुरान के द्वारा।
ठीक है ना भाई, जोसेफ एम जुरान के द्वारा। यहाँ पर आपके तीन सवाल बनेंगे। पहला सवाल बनेगा कि क्वालिटी कॉस्ट या कॉस्ट ऑफ क्वालिटी का कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया, तो उत्तर होगा, आंसर होगा जोसेफ एम जुरान हो गया। दूसरा सवाल बनेगा कि क्वालिटी कंट्रोल हैंडबुक नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई, जोसेफ एम जुरान के द्वारा लिखी गई थी। तीसरा सवाल, इस किताब को कब पब्लिश किया गया था, इस किताब को पब्लिश किया गया था, किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। ठीक है, जो भी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं उन सभी लोगों को दिल से धन्यवाद देता, दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने पिछले तेरह चौदह महीने से जो मुझे प्रेम और स्नेह दिया है, उसके लिए आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद है। और बहुत लंबे जो है स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट और स्टूडेंट्स की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए हमने हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप के अंदर UGC NTA NET SET का कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है, जिसके अंदर कंप्लीट जो कोर्स है वो बाईलिंगुअल रहेगा, हिंदी और इंग्लिश में रहेगा। उसके बाद टॉपिक बाय टेस्ट भी रहेगा और यूनिट बाय टेस्ट भी रहेगा दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, eight nine four nine double nine two three six one दोस्तों। ठीक है दोस्तों, एक छोटा सा जो टॉपिक हमने शुरू किया था quality management, sorry total quality management, उसके अंदर टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के मैनेजमेंट से आठ एक्सपर्ट या कह सकते हैं आठ गुरु जुड़े हुए, जिसमें आज हमने पार्ट वन के अंदर तीन गुरु के बारे में पढ़ा। तीन गुरु कौन कौन से पढ़ा था? एक तो हमने पढ़ा था शेव हार्ट, पहला जो था, ठीक है। दूसरे गुरु का नाम क्या है दोस्तों? डेमिंग। क्या नाम था? डेमिंग। और तीसरे गुरु कौन है दोस्तों? जुरान। कौन है दोस्तों? जुरान। इन तीनों एक्सपर्ट के बारे में पढ़ा, क्योंकि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से करीबन आठ एक्सपर्ट जुड़े हुए हैं। उन आठों एक्सपर्ट ने कोई ना कोई अलग अलग थ्योरी दी है, कोई ना कोई अलग अलग सिद्धांत दिए हैं। उनके अलग अलग सिद्धांतों को अपन को पढ़ना पड़ेगा। जैसे हमने इंफॉर्मेशन लिटरेसी है, इंफॉर्मेशन सीकिंग बिहेवियर के अंदर जो अलग अलग लोगों के द्वारा मॉडल दिए गए हैं वो मॉडल पढ़ा। उसी तरीके से टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट ध्यान रखना है, अलग अलग गुरुओं के द्वारा, अलग अलग एक्सपर्ट के द्वारा जो सिद्धांत दिए हुए उनको अलग से पढ़ना पड़ेगा। तो आज हमने पार्ट वन के अंदर तीन गुरु या फिर हम कह सकते हैं तीन एक्सपर्ट के बारे में पढ़ा। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अगले जो सेकंड और थर्ड पार्ट के अंदर और भी इसका जो सेकंड थर्ड पार्ट के अंदर और भी जो आगे हम पढ़ेंगे, ये तीन पार्ट के अंदर टॉपिक पूरा होगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों आप यूजीसी nta NET की तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको एक एक टॉपिक को बहुत ज़्यादा गहराई से पढ़ना होगा, तब जाके आपकी पहली बार में nta NET एग्जाम हो जाएगा।
पहला सवाल है, पुस्तकालय और सूचना केंद्रों में TQM को कैसे नियोजित किया जा सकता है? ध्यान रखना। पहला सवाल क्या है कि how can TQM can be employed in the libraries and information centres, कि TQM के अंदर लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन सेंटर्स में TQM को कैसे मेजर किया जा सकता। ये एनवीएस के अंदर आया था, तो इसका आंसर होगा बाय अप्लाइंग आईएसओ 9000। तो मैंने बताया था कि आईएसओ 9000 का संबंध किससे है दोस्तों, तो आईएसओ 9000 का संबंध है TQM से, क्योंकि ये आईएसओ 9 क्या है, ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है जो रिलेटेड है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। अगले क्वेश्चन का जल्दी से आंसर दीजिए आप कि टोटल क्वालिटी सॉरी TQM से क्या मतलब है। ये आरपीएससी राजस्थान सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था, राजस्थान सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था 2020 के अंदर, जिसमें टोटल पोस्ट थी, टोटल पोस्ट थी 12। कितनी पोस्ट थी? 12, ठीक है ना भाई। उसमें मैं एक, मैंने भी ये एग्जाम दिया था, उसमें मैं एक सवाल से रह गया था, सॉरी एक क्वेश्चन से, एक क्वेश्चन अगर मेरा सही हो जाता तो शायद मैं भी इसमें इंटरव्यू दे पाता और शायद सिलेक्शन भी हो जाता, लेकिन अनलकी रहा था और एक सवाल से मैं नहीं, मेरा सिलेक्शन रिटन एग्जाम नहीं क्लियर पाया था। अगर एक सवाल और सही हो जाता तो शायद मैं भी इसमें इंटरव्यू देता और शायद सिलेक्शन भी हो जाता, लेकिन अगर उस समय सिलेक्शन हो जाता मेरा तो शायद आज मैं आपके साथ नहीं होता, ठीक है ना। कहीं ना कहीं ईश्वर ने मुझे इतना तड़फाया, या तड़फाया तो क्या कह सकते हैं, इतना संघर्ष करवाया मेरे से, ताकि मैं आपके लिए जो है इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपके लिए मैं कुछ कर सकूं, मैं आपको library science के बारे में मार्गदर्शन दे सकूं। मैं फिर भी आपको बार-बार ये कहता हूं कि मेरा मार्गदर्शन और आखिरकार मेहनत तो आपकी ही रहेगी। लेकिन इस TQM में मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि कोई कुछ ना कुछ पूरा जो क्वालिटी पर ही निर्भर रहता है, तो हम आपको क्वालिटी कंटेंट देना, देना, अ, चाहते हैं दोस्तों। तो TQM की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। क्या है दोस्तों? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट होती है, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। अगला सवाल है, जुरान की थ्री क्या है? What are the Juran trilogy. अभी मैंने बताया था जुरान की जो है ट्रिलोजी क्या था, मैंने एक सूत्र बनाया था पीसीआई, ठीक है ना भाई। पीसीआई का मतलब होता है quality planning, quality control, quality improvement, ABC. तो ध्यान रखना है क्या हो जाएगा, एबीसी हो जाएगा, ये ट्रिलोजी हो जाएगा, ये ऑप्शन नहीं होगा, ध्यान रखना अच्छी तरीके से।
अगला क्वेश्चन है quality control handbook, very important, ध्यान रखना। क्वालिटी है, क्वालिटी कंट्रोल हैंडबुक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये जोसेफ एम जुरान के द्वारा लिखी गई है। इस किताब को पब्लिश कब किया गया था, कोई बता सकता? अभी मैंने पढ़ाया था आपको। इस किताब को पब्लिश किया गया था 1951 में। कब किया गया था दोस्तों? 1951 में किया गया था दोस्तों। अगला जो है concept of cost of quality, अभी पढ़ा था हमने, मैंने कहा था या तो परीक्षा के अंदर आएगा क्वालिटी कॉस्ट या फिर हम कह सकते हैं कॉस्ट ऑफ क्वालिटी। तो कॉस्ट ऑफ क्वालिटी, तो ध्यान रखना कॉस्ट ऑफ क्वालिटी बोलो या क्वालिटी कॉस्ट है। ये कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था? ये कॉस्ट, ये कॉन्सेप्ट लेकर आया था जोसेफ एम जुरान लेकर आया था। Identify the person who contributed to the development of TQM. मैंने बताया था ना कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में करीबन आठ एक्सपर्ट है, आठ गुरुज हैं। तो कौन कौन से गुरु जुड़े हुए हैं, तो ये भी जुड़ा हुआ है जो अपन इसके बारे में अगले वीडियो में पढ़ेंगे। फिलिप बी क्रॉस भी हो गया, ओरो सिकिवा हो गया, जोसेफ जुरान हो गया, ये माइकल गॉर्बन का कोई मतलब नहीं है। तो ध्यान रखना इसका सही आंसर हो जाएगा ए बी सी। ये जो लोग हैं वो आपके इससे जुड़े हुए हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है who were the pioneers in adopting quality movement. इस क्वालिटी मूवमेंट को अपनाने में सबसे पहले वर्ल्ड में कौन से व्यक्ति थे? वो व्यक्ति थे कौन से दोस्तों? जापानीज में। और करीबन 1950 के दशक में, ध्यान रखना 1950 के दशक में जापानीज लोगों ने क्वालिटी मूवमेंट को अपनाया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों एडवर्ड डेमिंग, मैं बताना भूल गया था थोड़ा कि ये एम सेट के अंदर आया था महाराष्ट्र सेट में, तो ध्यान रखना है एडवर्ड डेमिंग जो है वो कौन थे दोस्तों? एक अमेरिकन प्रोफेसर थे। कौन थे दोस्तों? एक अमेरिकन प्रोफेसर थे, ध्यान रखना। कि who developed statistical process control SPC, ध्यान रखना एसपीसी चार्ट को किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो ध्यान रखना है एसपीसी चार्ट को किसके द्वारा डेवलप किया, किया गया था? तो एसपीसी चार्ट है वो डेवलप किया गया था डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग के द्वारा शुरू किया गया था। इन्होंने पहले ध्यान रखना है एसपीसी चार्ट, ठीक है ना। एसपीसी चार्ट का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? स्टेटिस्टिकल, स्टेटिस्टिकल प्रोसेस कंट्रोल, ध्यान रखना इनको क्या किया गया था। और इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको डेमिंग को कहा जाता है फादर ऑफ एमक्यूसी। एमक्यूसी का मतलब होता है मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल।
जो है डेमिंग को मॉडर्न क्वालिटी कंट्रोल अर्थात ध्यान रखना आधुनिक गुणवत्ता कंट्रोल के फादर कहा जाता है इनको, ठीक है ना, एडवर्ड डेमिंग को ध्यान रखना। क्या कहा जाता है दोस्तों? Father of modern quality control कहा जाता है। और जो डेमिंग प्राइज है, ये डेमिंग प्राइज जो है इनके नाम के ऊपर डेमिंग प्राइज दिया जाता है, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में। और डेमिंग जो प्राइज है वो किससे संबंधित है दोस्तों? TQM से संबंधित है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का संबंध है दोस्तों, तो total quality management is related to, तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का संबंध किससे है दोस्तों? पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट। मैं बार बार पढ़ाया था, सहभागी प्रबंधन है दोस्तों। TQM के कार्यान्वयन में चार प्रमुख कदम कौन से हैं, ध्यान रखना। Four main steps in the implementation of TQM. TQM को इंप्लीमेंट करने के लिए चार कदम कौन से हैं? वो चार कदम है PDCA, ध्यान रखना PDCA। तो ये जो PDCA वाला जो मेथड है, या फिर हम साइकिल भी कह सकते हैं, या फिर जो ये मेथड है, ये मेथड किसके द्वारा शुरू किया गया था? ये मेथड शुरू किया गया डेमिंग के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? डेमिंग के द्वारा। प्लान, डू, चेक और एक्ट हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। Quality is fitness for use and set by, के क्वालिटी ये फिटनेस है और क्वालिटी is fitness और sorry quality is fitness for use and, ठीक है ना भाई। तो मैंने बताया था, एक फॉर्मूला बताया था कि क्वालिटी फिटनेस, फिटनेस, फिटनेस रखने के लिए हम क्या करते हैं, जुम्बा, जुम्बा, जुम्बा को ज्वाइन करते हैं। जुम्बा से याद रखना है जोसेफ और जुरान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये परिभाषा किसने दी थी? जोसेफ एम जुरान के द्वारा दी गई थी। डेमिंग प्राइज जो शुरुआत हुई थी आपके उन्नीस सौ इक्यावन में, तो ये संबंध किससे है? तो डेमिंग प्राइज का संबंध है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट से इसका संबंध है दोस्तों। और फिर टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट क्या है? तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट एक कंटिन्यूस प्रोसेस होता है। क्या होता है दोस्तों? एक कंटिन्यू प्रोसेस होता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। जो भी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं आज सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोगों के निवेदन, आप लोगों के मांग पर हमने हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो हमारा डिजिटल ऐप है, आप प्ले स्टोर में जाकर ऑनलाइन स्कूल इंडिया को ऐप को डाउनलोड कीजिए। हमने UGC NET सेट का जो कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसमें पेपर वन भी रहेगा और पेपर टू भी रहेगा।
अगर आपको लगता है कि हमें UGC NET और सेट क्लियर करना चाहते हैं तो मैं इस कोर्स लेने से पहले दो बातें आपके साथ कहना चाहता हूं। पहली बात तो ध्यान रखना है कि ये जो कोर्स है, पहली बात आपको ये ध्यान रखना है, ये कोर्स पूरा आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों आपको? रिकॉर्डेड फॉर्म में, मतलब आपको सारी जो क्लास है वो आपको रिकॉर्डेड मिलेगी, लाइव क्लास पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं खुद राजस्थान के अंदर एक गवर्नमेंट स्कूल के अंदर LIBRARIAN लगा हुआ हूँ और अभी आपको पता है कि इलेक्शन का टाइम है, कभी भी, जो है ड्यूटी आ जाती है, कई बार जो है कंपटीशन एग्जाम में ड्यूटी आ जाती है, तो डेली लाइव लेना मेरे लिए संभव नहीं होता है दोस्तों। लेकिन मैं मानता हूं कि इतना बड़ा जो syllabus है, अकॉर्डिंग टू syllabus कोई भी UGC NET SET का लाइव नहीं पढ़ा सकता है। अगर कोई कहता है कि मैं लाइव पढ़ाता हूं UGC NET वालों को, मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, आप लोगों को ठगने की कोशिश कर रहा है। क्योंकि जहां तक मैंने उस syllabus को एनालिसिस किया है, करीबन बहुत बड़ा syllabus है। अगर डेली का एक डेढ़ घंटा भी अगर वो पढ़ाता है तो कम से कम पाँच महीने लगते हैं। तो पाँच महीने लगातार लाइव पढ़ाना मुझे लगता है कि ये संभव नहीं है दोस्तों। इसलिए मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है वो टॉपिक अन्य टीचर से भी पढ़कर देखिए। जिस टीचर का आपको टॉपिक समझ में आता है, जिस टीचर का कंटेंट आपको अच्छा लगता है, उस कोर्स लेने से पहले वो टीचर से बात भी कीजिए, कंटेंट को अंदर जाके देखिए, और कंटेंट देखने से पहले आपके हाथ में nta NET का syllabus का प्रिंट आउट होना चाहिए। प्रिंट आउट लेके आप ऐप के अंदर जाइए ताकि आपको पता चलता है कि syllabus के हिसाब से आपको पढ़ाया जा रहा, जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है दोस्तों। इसलिए जब भी कोई चीज जुड़ते हो किसी से, उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन लो, क्योंकि जब तक आपकी अंतरात्मा संतुष्ट नहीं होती है तब तक आपको कहीं भी नहीं जाना है। आप पहले nta NET का syllabus का प्रिंट आउट निकालिए, प्रिंट आउट लेकर आप ऐप के अंदर जाइए, ऐप के अंदर जाके देखिए कि वास्तव में यूनिट वाइज टॉपिक है या नहीं है दोस्तों। उसके अंदर टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज है कि नहीं है, यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज है या नहीं है, पहला पेपर है या नहीं है, और उसके बाद पुराने पेपर भी डाले हुए कि नहीं डाले हुए, सारे तमाम पूरी सारी जानकारी प्राप्त कीजिए। और उसके बाद जब आपको लगता है कि मैं इनकी इन सर की लैंग्वेज मुझे समझ में आ रही है, वहां से कोर्स खरीद लीजिए। मैं किसी को बाध्य नहीं करता हूं दोस्तों कि आप मेरे से कोर्स कीजिए। को सब अपने अपनी कोशिश करते हैं, कोई अच्छा पढ़ाने की कोशिश करता है, कोई अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करता है, लेकिन आपको जिस टीचर की भाषा आपको अच्छी लगती है, अगर आपको लगता है कि जो अच्छा कंटेंट देता है उसके साथ जुड़िए और पढ़ना शुरू कीजिए। अगर आपको लगता है कि मैं आपको अच्छा कंटेंट उपलब्ध करा रहा हूँ, अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो दो बातें आपको ध्यान रखनी है। और कोर्स लेने से पहले नीचे जो दिशा निर्देश दिए हुए हैं कंपनी के, जो ऑनलाइन स्कूल इंडिया के, जो या कोई भी जहाँ से जुड़ना चाहते हो, जहाँ पर रूल्स रेगुलेशन दिए हुए, उनको एक बात जरूर आपको पढ़ना है। तो पहली बात तो ध्यान रखना, पूरा कोर्स आपको रिकॉर्डेड मिलेगा और मुझे लगता है कि इतना बड़ा कोर्स है तो रिकॉर्डेड क्लास बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगी आप लोगों के लिए। ठीक है दोस्तों, टाइम पर जब भी होगा तो आपको एक दिन में दो क्लास, तीन क्लास, चार क्लास भी देख सकते हैं। तो पहले चीज़ तो आपको रिकॉर्डेड होगी और दूसरे जो ध्यान रखना, हमारे ऐप के अंदर जो पीडीएफ होगी तो वो पीडीएफ ना तो आपके ध्यान रखना डाउनलोड होगी और ना ही आपको प्रिंट आउट निकलेगा, ध्यान रखना। ठीक है ना। जो भी हमारा जो कंटेंट है UGC NET और सेट लेवल का, उसका आपको पीडीएफ ना तो डाउनलोड होगी ना आपका ध्यान रखना प्रिंट आउट निकलेगी। मतलब साफ ये है कि आपको हैंड रिटन नोट्स बनाकर पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। क्या बनाना पड़ेगा? हैंड रिटन नोट्स बनाने बनाकर पढ़ना है। और मैं फिर से कह रहा हूं दोस्तों, मैं इस प्लेटफॉर्म पर सबके सामने कहना चाहता हूं कि मैं आप लोगों को librarian बनाने के लिए आया हूं, ना कि आप लोगों को दूसरों की तरह बेवकूफ बनाने नहीं आया हूं, ध्यान रखना। ठीक है ना दोस्तों, क्योंकि कई बार जो है दूसरे जो लोग हैं, कई बार बच्चे मुझे कहते हैं सर आप ऑफर नहीं देते हो, कुछ लोग कहते हैं कि सर आप पीडीएफ नहीं देते हो, तो मैं उनको स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, जहां से आपको ऑफर मिलता है वहां से कोर्स ले लीजिए, जहां से आपको पीडीएफ मिलती है वहां से भी आप पीडीएफ ले लीजिए। लेकिन मैं चाहता हूं कि जिस तरीके से हम आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों भी आप लोग भी उतना ही मेहनत कीजिए, फिर देखिए सफलता आपके चरणों में होगी दोस्तों। तो दो बातें ध्यान रखना, एक तो कंप्लीट कोर्स रिकॉर्डेड क्लास होगा UGC NET, nta NET और सेट का, और दूसरा जो है कोई भी कंटेंट का ना तो पीडीएफ निकलेगा ना आपको जो है डाउनलोड होगा दोस्तों। और उसके बाद जो आपका टेस्ट सीरीज है वो आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी और पूरा टॉपिक आपको मिलेगा दोस्तों, ध्यान रखना। और सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ जो हमारा UGC NET जो सेट जो हमने कोर्स लॉन्च किया है, तो उसमें दोनों चीज़ है। एक तो आपको ध्यान रखना पेपर वन, पेपर वन आपको मिलेगा। दूसरा जो आपका पेपर टू है, पे, पेपर वन तो हो गया आपका जनरल हो गया, ठीक है ना भाई। दूसरा पेपर टू हो गया वो आपका सब्जेक्ट का हो गया, सब्जेक्ट का मतलब होता है एल आई एस। और तीसरी चीज आपको ध्यान रखना है टेस्ट सीरीज, ध्यान रखना क्या मिलेगा दोस्तों, टेस्ट सीरीज। और टेस्ट सीरीज में ध्यान रखना पहला मिलेगा आपको टॉपिक वाइज, क्या मिलेगा भाई? टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज मिलेगा। और दूसरा आपको मिलेगा यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज। क्या मिलेगा दोस्तों? यूनिट वाइज टेस्ट। तो यूनिट वाइज टेस्ट में ध्यान रखना है, हर यूनिट के 500 क्वेश्चन मिलेंगे, तो आपके 10 यूनिट हो गए तो कितने हो गए आपके? 5000 क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। कितने हजार? 5000 क्वेश्चन है, जिसमें अब अभी हमने 4000 क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। ध्यान रखना, आप ऐप के अंदर जाइए और हमने 4000 क्वेश्चन तो अपलोड कर दिए हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट भी दे, दे रहे हैं, कुछ डेमो क्लासेस हैं उनको जरूर देखें। जब आपका मन पूरी तरह से सेटिस्फाई हो जाए तब जो है पूरा निर्देश वगैरह पढ़े, जब पूरी तरह से सेटिस्फाइड हो जाए तो एक बार आप मेरे से बात जरूर कीजिए दोस्तों। फिर उसके अंदर हम ध्यान रखना है previous, previous year solved paper भी हमने डाले हैं। प्रीवियस ईयर सोल्ड पेपर है जिसमें आपके नेट के भी हैं, सेट के भी हैं और अदर कंपटीशन एग्जाम के भी सॉल्ड पेपर हम डाल रखे हैं, ताकि आपको जब कोर्स पूरा हो जाए तो एग्जाम देने से पहले आपको ये सारी चीज़ें पता चले। जो ये बातें हम बता रहे हैं, अगर आपको वास्तव में अपनी आंखों से देखना है तो आप सबसे पहले नेट का सिलेबस का प्रिंट आउट निकालिए। प्रिंट आउट निकालने के बाद आप हमारे ऐप के अंदर जाइए और देखिए हम सिलेबस के हिसाब से आपको पढ़ा रहे नहीं पढ़ा रहे, सिलेबस के हिसाब से टॉपिक है कि नहीं है, उसके बाद टेस्ट सीरीज है कि नहीं है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है कि नहीं है, सब कुछ आप अंदर जाके देख सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का इतना प्रेम देने के लिए। हमने आज से एक साल पहले राजस्थान के अंदर थर्ड ग्रेड का कोर्स हमने लॉन्च किया था और थर्ड ग्रेड के अंदर हमारे पूरे टॉपर जो रही थी नैना सैनी, जिन्होंने राजस्थान के अंदर सेकेंड रैंक, ध्यान सॉरी राजस्थान के अंदर पूरे राजस्थान के अंदर थर्ड रैंक प्राप्त की थी। ठीक है ना दोस्तों। और उसके अलावा राजस्थान में हमने यहाँ से 120 प्लस लोगों का सिलेक्शन हुआ है। आज ये लोग राजस्थान स्कूल के अंदर जो है librarian लग चुके हैं। इन लोगों ने इतनी माउथ पब्लिसिटी की है कि आज हम पूरे कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक आप लोग हमसे जुड़े हुए हैं और उम्मीद करता हूं कि ऐसा ही प्रेम और स्नेह आप हमारे साथ बने रखेंगे तो हम आपके लिए library science पे और अच्छा क्वालिटी कंटेंट जो है, क्वालिटी कंटेंट हम आपको देते रहेंगे दोस्तों। क्योंकि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का एक सबसे बड़ा उद्देश्य है कि कस्टमर सेटिस्फिकेशन, और कस्टमर सेटिस्फिकेशन कब होता है? जब आप उनको चीज़ों को क्वालिटी देते हो। तो उसी तरीके से आप हमारे जो स्टूडेंट्स हैं तो आप लोग सेटिस्फाइड कब होंगे? जब हम आपको क्वालिटी कंटेंट देंगे दोस्तों। तो मेरा एक ही लोगो है ऑनलाइन स्कूल इंडिया का कि हमारा मार्गदर्शन और आपकी मेहनत, यही जो है दोस्तों, क्या है दोस्तों, ये हमारा लोगो है दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। और इसी तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रहिए, हम library science में और अच्छा काम करेंगे। Thank you very much.
इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI family से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।